दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं जिन लोगों की चश्मा लगा हुआ है कुछ बाज बच्चों की चश्मा लग जाता है 15-16 साल की उमर में ही चश्मा लग जाता है और पढ़ाई करते होंने बहुत ज़्यादा प्रोब्लम होती है आखों से पानी निकलता है या आखों में एक इचिंग सी होती है और चश्मे के बिना बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं होती तो दोस्तो उनके लिए बहत्रीन नुसका में आपको बताने वाला हूँ अगर आप इसका बना कर घर पर इस्तिमाल करते हैं मेरे बताई हुए तरीके से तो शिपा इंशालला जरूर होएगी तो दोस्तो अदभिया मैं आपको बता रहा हूँ अदभिया नौट फरमा ले सबसे पहले आपको लेना है मग्ज बादाम बहत्रीन क्वालिटी का बादाम वो होना चाहिए जिसमें रोगनें बादाम हों तो मग्स बादाम आपको बहतरिन क्वालिटी का लेना है और फिर लेना है आपको सौफ बहतरिन क्वालिटी की लेनी है आपको इसे बाधियान भी कहा जाता है और तीसरी चीज़ आपको लेना है शहद शहद असली होना चाहिए दोस्तों कमपनी का शहद इस्तेमाल करे तो बहतरी कमपनी का इस्तेमाल करे और घर का अगर मिल जाए ताजा तूटा हुआ तो उससे बहतर कुछ नहीं है और फिर आपको लेनी है इंजीर इंजीर भी दोस्तों आपको बहतरीन क्वालिटिक लेनी है ये वाली लेनी है और दोस्तों इनका आपको इस्तेमाल किस तरीके से करना है आपको ये अद्विया जो लेनी है बादाम, सौफ और शहद और इंजीर तो दोस्तों इसमें शहद ज इतनी भी आपको लेनी है, सब हम वजन लेनी है, और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, रात को सोते वक्त एक चमश दूद के साथ, दोस्तों बहुत जल्दी आपकी आँखों से चश्मा हट जाएगा, ये मेरी गारंटी है, और ये नुस्खा में अपने मरीजों को भी दे के आजमाया हुआ है, तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, आपके एक सब्सक्राइब से मेरा होसला अफजाई होता है,